Hello everyone, welcome to Farmerux YouTube channel Farmerux की YouTube YouTube channel में आपका स्वागत है आज की वीडियो लेक्चर में मैं आपको proper information दूँगा Pharmacy course के बारे में कि जिसको Science of Medicine का जाता है तो जो भी हम दवाईया वगेरा यूज करते तो उसके related जो पुरा science है और उसके related जो detail study होती है वो फार्मसी के course के अदर की जाती है तो जानेंगे आज के lecture के अदर के pharmacy के course के अंदर कौन से अलग-अलग subjects होते है उसकी युग्यदा क्या रहेगी कि जो eligibility जो हम कहते है वो क्या रहेगी और कौन से अलग-अलग courses include होते है pharmacy के अदर तो जानते हैं डीटेल में आज के लेक्चर में और सीखेंगे की फार्मसी कूर्स के बारे में डीटेल में तो अब समझेए फार्मसी के बारे में तो फार्मसी मतलब की science of medicine की जितनी भी हम अलग-अलग दवाईया यूज करते हैं जितने भी medicines आते हैं तो उसके related जो डीटेल स्टेडी जो किसी कूर्स में की जाती है तो वो है फार्मसी तो फार्मसी को medicine का science कहा जाता है बिकॉस जो फार्मसी की जो पड़ाई करने वाले जो students होते हैं वो आगे जाके अलग-अलग pharmaceutical companies के अंदर जो है वो job करते हैं और साथ हो साथ वो वहाँ पे medicines के manufacturing के साथ भी जुड़े हुए होते हैं तो फार्मसी मतलब की science है medicine का की जो associated है research के साथ कि जब कोई नई दवाईया सर्च करनी है नवी दवाईयों के बारे में हमें information collect करनी है और जब भी कोई new medicines market में available होते हैं तो उसके related जो research होते हैं वो फार्मसी से जुड़े हैं फिर research होने के बाद second step होता है manufacturing का कि एक बार दवाईयों के बारे में research हो गया तो उसके बाद जो scientist होते है research scientist उसको manufacturing में ले जाता है कि जिस पे दवाईया जो फिर बनती है उसके बाद proper analysis की जो भी दवाईया बनी है उसको proper check करना जरूरी है तो उसको analyze किया जाता है तो research से फिर manufacturing, manufacturing से analysis और analysis हो के जब medicines proper तयार हो जाती है तो उनके selling के लिए and distribution के लिए जो है वो market में available हो जाती है और फिर वो अलग-अलग customer तक consumers तक पौस्तिय के जिनसे उनका ilaj होता है तो हमें पता है कि जो medicine से के drug store पे available होते है कि जिसको chemist और drugist भी कहते है as well as हम उसको pharmacy भी कहते है तो routine में जितनी भी अलग-अलग type के दवाई या use होते है जैसे कि आप medications यूज करते है, vitamins के tablet यूज करते है तो ये सबी जो है उनका research से लेकर distribution दब का काम जो है वो pharmacy के अंदर है और pharmacist जो होते हैं कि जो student pharmacy की study complete करता है उसके बाद उन्हें pharmacist कहा जाता है तो pharmacist का जो main role ये होता है कि deliver करता है safe doses form and effective मलब कि ऐसी दवाई या वो patient को deliver करते हैं कि जो काफी safe भी है and effective है कि जिनसे उनके disease and disorder का proper ilaj हो जाए तो pharmacist कौन है तो qualified person की जिसके पास pharmacy का qualification है कि जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि जो pharmacy का जो course आप complete करते हैं तो वो course complete करने के बाद जो qualified person आप बनते हैं तो उनको कहा जाता है pharmacist की जिसके पास degree है या फिर diplomine pharmacy का qualification है की चाहिए अपने degree pharmacy की है या फिर diploma pharmacy और साथ ही साथ जो state pharmacy counseling होती है तो state pharmacy council में से आप जो है वो register किये गए pharmacist है और जिसके पास license होता है और साथ जो साथ knowledge होता है कि medications को कैसे sell करते हैं किस तरह से उनका distribution करना है और कैसे ये medicines का manufacturing होता है तो proper knowledge रहती है pharmacist के पास ये medicine से related तो scope के बारे में हम जाने तो pharmacy जो profession है उसके बाद जो भी आपको qualifications मिलती है तो वो pharmacist कही जाते तो pharmacist जो हो बहुत सारी अलग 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 pharmacy के branches के अपना career जो हो बना सकते है कि pharmacy profession के बहुत सारी अलग अलग branches है तो ये course specially जो हो deal करता है medicines के साथ तो medicine से research से लेकर उनके manufacturing, उनके selling, distribution सभी के लिए pharmacist का involvement रहता है तो बहुत सारे scope रहते है career opportunities रहती है pharmacist की कि वो medicines के manufacturing के related भी काम कर सकते है कि जो production होता है जब medicines का उसमें भी वो काम कर सकते है फिर medicine का dispensing मतलब कि अलग अलग patient तक वो medications का पहुचाना, फिर उनके related proper research करना, उनको develop करना फिर teaching profession में भी pharmacist जो है वो काम कर सकते है and healthcare profession के अंदर तो जो भी pharmacy की पढ़ाई करते है तो उसके लिए बहुत सारे scope रहते है जैसे यहाँ पे हम bright career देखे ए फार्मसी का कि जिसको pharma tree कहा जाता है तो यह पूरा tree देखो और उसकी बहुत सारे branches जो है वो आप यहाँ पे देख सकते है कि pharmacist जो अपनी opportunity से abroad में भी बना सकते के मतलब कि आप out of India जाके भी अलग-अलग country में settle होके वहाँ पे as a pharmacist काम कर सकते है chemist shop भी आप open कर सकते कि जो दवायों का जो store होता है वो भी आप open कर सकते है तो यह opportunity हो गई out of India की chemist का swap open कर सकते फिर government job के तोर पे और government pharmacist की post पड़ती है drug inspector की है तो बहुत सरी से government post भी है pharmacy के रिलेटिक जहाँ पे pharmacy complete किया हूँ student जो अपलाई करते हैं फिर hospital के अंदर एज़ा आप hospital pharmacist भी काम कर सकते हैं medicines के production और manufacturing में काम कर सकते हैं उनके formulation and development related काम कर सकते हैं जो pharmaceutical industries के अंदर होते हैं फिर medicines के analysis related quality assurance quality control जैसे भी आप काम में involved हो सकते हैं फिर drug regulatory affairs की ये काफी नई ब्रांच है medicines की की जो regulatory और medicines के regulations से जुड़ी है फिर research करना और उनको develop करना medications को academic में लब की teaching profession में भी जा सकते हैं फिर जो marketing करना होता है medicines का की company के अंदर जो market representatives होते हैं ये भी आप के लिए एक option रहता है higher studies भी आप कर सकते हैं उसके अंदर और regulatory bodies में भी काम कर सकते हैं जैसे आपने साइद नाम सुना हो की US FDA करके होता है regulatory agency की जो medicines को approval करने का उनके inspections से related काम करता है तो ऐसे हरक country के अपनी regulatory bodies होते हैं उसमें भी pharmacy के जो student है वो आगे जाके जो है वो work कर सकते हैं वहापे भी उनके job की opportunities रहती है community pharmacy के तोर पे आप जो है वो society के अंदर community pharmacist के तोर पे hospital pharmacist के तोर पे काम कर सकते हैं फिर जो packaging technology होती है कि जो भी medicines तयार होती है उनको अच्छे से pack करना जरूरी है तो वो भी एक scope रहता है pharmacy के students के लिए यहापे आप देखो कि बहुत सारी well-known pharmaceutical companies है कि जिसके अंदर pharmacy करने के बाद जो हो आप job कर सकते हैं जैसे कि आप यहापे देख रहें कि well-known pharmaceutical company Pfizer देख सकते है, Zydus का logo देख सकते है, Sun Pharma है, Zydus Cadillac है, फिर Renbex C है CEPLA है, तो यहापे जितने भी अलग-अलग logos आप देख रहे हैं यहापे इतनी well-known pharmaceutical companies है कि जिसके अंदर जो हो आप job कर सकते हैं जैसे कि Glenmark यहापे आप देखो, GS के है, फिर Novartis है बहुत ही well-known pharmaceutical यह company है, तो pharmacy के अंदर admission कौन ले सकता है तो जिन students ने 12th science किया हुआ है, और 12th science के अंदर उनका physics था या फिर chemistry था, biology था या फिर mathematics, तीनों, चारों जो subject है कि आपका group चाहे physics, chemistry and biology वाला था, या फिर physics, chemistry या फिर maths था या फिर आपने दोनों रखे थे, biology भी था और maths भी था, तो यह सभी students जो है वो eligible बनते है, pharmacy के course के अंदर admission लेने के लिए और minimum जो है वो 50% जो है आपके marks होने चाहिए, qualifying होने के लिए कि जो secure करने चाहिए आपको minimum 50% marks pharmacy के अंदर admission लेने के लिए जो student ने diploma in pharmacy किया है, defarm किया है, वो भी bachelor of pharmacy के अंदर जो हो admission ले सकते हैं, जिसको degree course कहा जाता है तो pharmacy के अंदर courses के बारे में मैं आपको समझाओ, तो सरुवात से आप देखो pharmacy के courses के अंदर तो सरुवात होती है, course और उसके duration हम समझे तो आपके पास दो option रहते हैं, कि आप जो है वो defarm भी कर सकते हैं, या फिर befarm भी कर सकते हैं, दोनों आपके पास option रहते हैं, तो कुछ student diploma in pharmacy करते हैं, कि जो सिर्फ 2 साल का course रहता है, पर वो diploma रहते हैं, तो आगे जाके आपको जो है वो bachelor के लिए graduation के लिए bachelor of pharmacy, जो है वो करना ही पड़ता है, कि bachelor degree लेने के लिए वो 4 साल का course रहेगा, तो अगर असम जो कि आपको directly befarm के अंदर admission मिल जाता है, तो वो ज्यादा बेटर कि directly आप bachelor ही करें, कि जिससे आपके जो है वो diploma के 2 साल जो है वो बच सकते हैं, फिर befarm जिसी आपका complete होता है, आप जो है उसमें master degree ले सकते हैं, कि जिसको mfarm कहा जाता है, तो befarm के बाद mfarm जो है वो 2 साल करेता है, और उसके बाद, जो है वो mfarm के बाद भी समझे कि आपको higher study करनी है, pharmacy के अंदर ही, तो आप जो है वो PhD कर सकते हैं, pharmacy के अंदर की, जो usually 3 से लेकर 5 साल के अंदर जो है, वो complete होता है, तो diploma के हम बात करें तो physics, chemistry, biology या फिर physics, chemistry, maths था आपका, दो years का ये course duration रहता है, ये समझे के आप course complete कर लेते हैं, diploma in pharmacy का, तो उसके बाद जो आपको degree मिलती है, उसको कहा जाता है, defarm, क्या आपने defarm किया है, या फिर defarm कहा किया है, तो defarm कही जाते हैं, या फिर diploma in pharmacy है, आप और ये course करने के बाद भी आप register pharmacist बन सकते, तो अगर आपका goal इतना है, कि आपको सिर्फ pharmacist के तोर पे काम करना है, या फिर आपको जो है, वो medical store open करना है, तो diploma in pharmacy की study जो है, वो enough रहती की, जो दो साल की होती है, फिर आगे समझे कि आपको समझे कि graduation करना है, तो उसके बाद second option रहता है, तो वो भी मैं आपको बताता है, तो diploma फार्मासी करने के बाद आप जो है वो medical store अपना खोल सकते हैं और अगर आप government pharmacist के लिए apply करते हैं government job के लिए तूस वक्त आपको two years का experience लगेगा कि आपने medicines का dispensing किया हुआ है किसी भी government या फिर non government institutions के अंदर या फिर कोई भी ऐसी hospital के अंदर आपने दो साल ऐज़ा फार्मास काम किया होना चाहिए तब आप eligible बनते हैं अगर कोई government post के लिए apply करते हैं तो यह होगा है डीफ फार्म का qualification की जिसको diploma in pharmacy कहा जाता है आगे जो है वो bachelor degree मतलब की graduation तो directly 12 के बाद आप graduation के लिए भी ले सकते हैं admission कि अगर आपको directly bachelor of pharmacy के अंदर admission मिल जाता है तो better है कि आप बी बी फार्म का जो हम course duration देखे तो वो रहता है चार साल का रहता है और semester pattern हो तो total 8 semester जो है वो आपको clear करने पड़ते है और 8 semester complete करने के बाद आपको जो qualification दिया जाता है वो कहा जाता है bachelor of pharmacy बी फार्म कहें जाते है आप और बी फार्म के बाद जो है वाप register pharmacist बन सकते हैं and ये degree जो है वापको graduation provide करती है बी फार्म graduate जो है वाप कहा जाते है और bachelor degree आपको मिलती है तो bachelor degree के बाद आपको ये जैसे में आपकी पूरा फार्माटरी आपको समझाया था तो ये सब भी career opportunities, career opportunities आपके लिए रहे जाती है कि बी फार्म जो है वो research में जा सकता है, development में जा सकता है pharmacist बन सकता है, hospital में job कर सकता है, QA, UC में जा सकता है, teaching में भी जा सकता है कि अगर diploma के colleges वगेरा होते तो वहाँ पे भी आप जो है वो apply जो है वो कर सकते है and बहुत सारे आपके लिए opportunities जो है वो तैयार हो जाती है आगे जो है वो master degree है कि master of pharmacy कि जिसके अंदर जो students ने bfarm किया हुआ है वो आगे graduation के बाद post graduation कर सकते हैं कि जिसको PG कहा जाता है तो after bfarm ये course रहेगा दो साल तक कि जिसके अंदर आपको project वर्गी करना होता है आपको एक thesis बनानी होती है किसी भी topic के उपर research करके और उसके बाद आपको PG course की जो है वो master degree मलती है कि जिसके बाद आप master in pharmacy mfarm कहे जाते है और mfarm के अंदर admission लेने के लिए जरूरी होता है कि student जो वो GPED exam को qualify करें कि एक exam आपको qualify करनी पड़ती है bfarm के बाद या फिर bfarm GPED के rank के basis पर या फिर जिनोंने GPED qualify नहीं किया उनके लिए जो non GPED की exam होती है उनके basis पर पी admission मिल जाता है और ये course duration रहती है दो साल की अब mfarm के बाद mfarm समझें कि आपने complete किया है 50% या फिर उससे ज्यादा percentage के साथ तो आप PhD कर सकते हैं तो after mfarm जो है वाप PhD कर सकते हैं कि 3 से लेकर 5 साल करेता है तो अगर आपके mfarm में 50% या फिर उससे ज्यादा है और उसके बाद PhD के entrance examination आप clear करके और फिर उसके फिर आपको research proposal presentation देना होता है आपके PhD वर्क के उपर और उसके बाद आपको जो है वो admission मिलता है PhD के अंदर उसके बाद आप enroll हो जाते है PhD गोर्स के अंदर तो इस तरह से आप फिर research करते हैं proper और वो research जैसे आपका complete होता है अप्रूल होता है तो आप जो है वो doctorate हो सकते हैं pharmacy के अंदर भी तो pharmacy की जो governing body है तो वो है pharmacy counseling of India की एक ऐसी governing body की जो सब भी पूरे इंडिया के अंदर pharmacy के courses के उपर उनका एक proper control रहता है और उन्होंने जो syllabus बनाया है वो universal same बनाया कि आप समझो कि इंडिया के किसी भी state के अंदर study कर रहे है आपको जो है वो universal same syllabus मिलेगा all over the India कि इंडिया के किसी भी state में है किसी भी university में है आप जो है वो एक ही syllabus study करते है फार्मसी का तो इस तरह से क्या होता है कि एक uniformity हो जाती है course की कि English medium में यह पूरा course रहेगा और pharmacy counseling of India उसको पूरे इ सुना होगा कि medical counseling of India होता है MCI होता है कि जो medical की courses को control करता है पूरे इंडिया में same syllabus के साथ तो उसी तरह से PCI कि जिसको pharmacy counseling of India कहा जाता है कि जो pharmacy course को control करते हैं पूरे इंडिया के अंदर सब जो समझे तो human anatomy and physiology की study करते हैं फिर pharmaceutical analysis subject आता है फार्मासुटिक्स आता है chemistry से जुड़ा in organic chemistry आता है फिर organic chemistry भी रहता है remedial biology mathematics भी पढ़ना होता है organic chemistry देखुआ गया computer के भी study करते है students computer का एक subject आता है फिर आगे बात करें तो students जो biochemistry भी पढ़ते है pathophysiology भी पढ़ते हैं जिसके अंदर आप अलग-अलग disease and disorders के बारे में सिखते है environmental science है फिर physical pharmaceutics से आता है microbiology, biotechnology related subjects भी आते हैं जो pharmacy से जुड़े है pharmacy research के साथ जुड़े है फिर engineering के जो concept pharmacy में कहाँ पर use होते हैं तो उसके लिए आ जाएगा pharmaceutical engineering, medicinal chemistry study करते हैं इसके अंदर आपको पता चलता है कि दवाईय कैसे बनती है, कैसे उनके chemical structures तयार होते हैं और कैसे वो medications अपने काम करती हैं फिर दवाईय की पूरी जानकरी जो आप पाते हैं pharmacology subject के अंदर की जितने भी हम अलग-अलग medicine सीखते हैं तो उनकी related जो detail study आती है pharmacology subject के अंदर की जितने भी अलग जैसे कि समझे कि आप कोई aspirin यूज करते हैं तो aspirin जो है वो किस तरह से body के अंदर काम करती है उसके use क्या होते है कौन से class का ये medication होता है उसके side effects क्या होते है कब use करनी है कब use नहीं करनी तो ये सब detail study आप करते है pharmacology के अंदर फिर pharmacognosy के अंदर जो इतनी भी हमारी herbal medication से तो herbal के related study की जाते है कि herbal दवाईया जो होती है phyto chemistry भी उससे जिड़ेट फिर industrial pharmacy की जैसे aspirin है तो उसका आप tablet यूज करते है या फिर capsule वगेरा यूज करते है फिर अलग-अलग जो injections आते हैं वो कैसे बने जाते है IV drips होते है वो कैसे बनती है तो वो होता है फिर जो pharmacy से जुड़े जो अलग-अलग low अगेरा होते है laws अगेरा जो अलग-अलग जो काईदा की है जो conditions जो आपको study करनी होती है वो वहाँ पे आते है फिर herbal drug की technology बाव फार्मासोटिक्स quality assurance कैसे अलग-अलग instrument यूज किया जात फार्मसी के practice कैसे कर सकते है आप वो subject रहेगा novel drug delivery system फार्मासोटिकल marketing रहता है regulatory science फार्मा को vigilance तो यह सभी subject के study करता है फार्मसी का student तो फार्मसी से जुड़े और भी जानकर इसके लिए डाउनलोड कर सकते हैं फार्मारोक्स का application की जो Android application है Google Play Store पे Apple iPhone, FA App Store पे link आपको description box मे मिल जाएगी, good luck and all the best